सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, चालीसे के चिंतन के कार्यक्रम के माध्यम से ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मार्च की 29 है तारीख और ये बुधवार है। आज के दिन का विषय है सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। The truth will set you free. सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। इस बात को लेकर हम लोग मनन चिंतन करेंगे। और आज का पहला पाठ लिया गया है दानियल के ग्रंथ से। इसमें हम मुख्य रूप से सुनते हैं राजा नबूकदनेस्सर के बारे में और उन तीन ईश्वर भक्त के बारे में, शद्रक, मेशक और अबेदनगो। शद्रक, मेशक और अबेदनगो ये तीनों सच्चे ईश्वर की आराधना करने वाले सच्चे ईश्वरीय भक्त थे। राजा नबूकदनेस्सर ने सोने की मूर्ति बनाई और अपनी सारी प्रजा को आदेश दिया कि सब के सब राजा ने बनाई हुई सोने की इस मूर्ति को दंडवत करेंगे, इसकी आराधना करेंगे। शद्रक, मेशक और अबेदनगो ने ये हिम्मत की राजा के सामने ये बताने के लिए, हम इसकी आराधना नहीं करेंगे। हम आराधना करेंगे तो सच्चे ईश्वर की आराधना करेंगे जिसने स्वर्ग और पृथ्वी को बनाया है, जो सबकी देख रेख करता है, सबके लिए इंतजाम करता है, प्रबंध करता है, सबको जीवन देता है, उसकी आराधना करेंगे। उसके सिवा हम किसी और की आराधना नहीं करेंगे। राजा नबूकदनेस्सर क्रुद्ध हो जाता है, इन तीनों को धमकी देता है, अगर तुम मेरे मैंने बनाई हुई मूर्ति की आराधना नहीं करोगे, उसके सामने दंडवत नहीं करोगे, तो तुम आग की भट्टी में डाले जाओगे, आग की भट्टी में डाल डाले जाओगे और तुमको मार दिया जाएगा। शद्रक, मेशक और अबेदनगो तीनों को तीनों सच्चे ईश्वर के आराधक इस बात से, इस धमकी से नहीं डरते, मौत से भी वो नहीं डरते, क्योंकि उनको भरोसा था, उनका विश्वास था कि उनका ईश्वर जिनकी वो आराधना करते वो सच्चा है और वो इन्हें बचाएगा, वो बचाएगा। इसलिए राजा की धमकी के बावजूद वो पीछे नहीं हटते, सच्चे ईश्वर की आराधना में लगे रहते हैं। जिसके वजह से राजा नबूकदनेस्सर ने आदेश दिया, इन तीनों को बांध दिया जाए, आग की भट्टी में डाल दिया जाए और उससे पहले आग की भट्टी की आग की तीव्रता सात गुना बढ़ा दिया जाए।
शद्रक, मेशक और अबेदनगो पूर्ण ईश्वर पर भरोसा रखने वाले लोग इस सजा को, सजा का सामना करते हैं और इस प्रकार की सजा उनको दी जाती है। आग के भट्टी में डाला जाता है, आग उनका नुकसान नहीं करती, यहाँ तक उनके शरीर का एक बाल तक नहीं जलता, उनके शरीर का एक बाल तक नहीं जलता। इस हद तक ईश्वर ने उनकी रक्षा की, क्योंकि वो सच्चे ईश्वर की आराधना कर रहे थे और सत्य ने उन्हें आज़ाद कर दिया। और आग की भट्टी में जब थे, राजा और अन्य लोग देख रहे थे, लेकिन ये लोग उस आग की भट्टी के अंदर टहल रहे थे। उनके बीच में चौथा व्यक्ति भी उनको दिखाई दे रहा था जो सफ़ेद वस्त्र पहने हुआ था। राजा आश्चर्यचकित हुआ कि ये क्या हुआ। हालाँकि जो लोग इन तीनों को आग की भट्टी में डालने के लिए ले गए थे, उनका शरीर जल गया उस आग के ताप में से, लेकिन तीनों को कुछ नहीं हुआ। हम लोग पढ़ते हैं नबी ईसायाह का ग्रंथ अध्याय तिरालीस में, यदि तुम आग पार करोगे तो मैं तुम्हारे साथ होऊँगा, ज्वालाएँ तुमको भस्म नहीं करेंगी। हमारा ईश्वर हमें आग से बचाने वाला वह ईश्वर, समुद्र के लहरों से बचाने वाला वह ईश्वर, हर प्रकार के खतरों से, मुसीबतों से, पीड़ा से, बीमारी से, महामारी से बचाने वाला वो ईश्वर। यदि मैं वो सच्चे ईश्वर की आराधना करूँ, उस सत्य पे रहूँ और सत्य के अनुसार जीवन बिताऊं, ईश्वर मुझे हर प्रकार की हानि से बचाएगा। इसलिए उस ईश्वर ने शद्रक, मेशक और अबेदनगो को उस आग की भट्टी में, आग, आग में जलने से बचाया, सुरक्षित रखा। शद्रक, मेशक, अबेदनगो तीनों ने सत्य को जाना, सत्य को पहचाना, सत्य का जीवन बिताया। सत्य ने उनको आज़ाद रखा, सुरक्षित रखा, तंदुरुस्त रखा, सुखी रखा। सत्य ही, सत्य ही हमें आज़ाद कर देगा। प्रभु यीशु ने कहा सत्य ही आज़ाद कर देगा। और आज के सुसमाचार में हम सुनते हैं, प्रभु यीशु कहता है, यदि तुम सत्य को जान जाओगे, सत्य को पहचान जाओगे, सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। और लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे थे, लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे थे, इसलिए क्योंकि वो सत्य को नहीं जानते थे। जो सत्य को नहीं जानते, नहीं पहचानते, वो इस बात को समझ नहीं पाते। जब प्रभु यीशु मसीह को सूली पर चढ़ाने से पहले जब वो एक जगह से दो जगह, दो से तीसरे जगह उनको पेश किया जा रहा था, पिलातुस के यहाँ से कैफस के यहाँ, कैफस से और कहें इधर उधर जा रहा था, तब पूछा पूछा जाता है सत्य क्या है, व्हाट इज ट्रुथ. प्रभु यीशु ने वहाँ पर उत्तर नहीं दिया। बाइबल बताता है प्रभु यीशु ने उत्तर नहीं दिया, इसलिए उत्तर नहीं दिया जो सत्य के बारे में जानता ही नहीं है उसको सत्य के बारे में बताया जाए वो क्या जानेगा। जो असत्य में है, अंधकार में है, असत्य का जीवन बिता रहा है, वो सवाल करता है सत्य क्या है, इसलिए प्रभु ने वहां पर उत्तर नहीं दिया। जो असत्य और अंधकार में जीने वाले नहीं समझ सकते, जो सत्य के पक्ष में हैं, सत्य को जानना चाहते हैं, हकीकत में सत्य को स्वीकार करना चाहते हैं, वे सब के सब आज़ाद होंगे, सुरक्षित होंगे, बच जाएंगे। इसलिए प्रभु बताता है यदि तुम सत्य को जान जाओगे तो सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। स्वयं प्रभु यीशु मसीह सत्य है। प्रभु ने कहा मैं हूँ सत्य, मैं हूँ जीवन, मैं हूँ मार्ग। वो सत्य प्रभु यीशु, प्रभु यीशु है। वो सत्य प्रभु यीशु है। प्रभु यीशु ही हम सबों को बचाने वाला है, आज़ाद करने वाला, मुक्ति करने वाला, हमारा उद्धारकर्ता स्वामी है। उस सत्य को पहचाने, उस यीशु को पहचाने, यीशु को स्वीकार करें अपने मुक्तिदाता के रूप में। यीशु के बताए हुए मार्ग पर हम सभी चलें और यीशु हमें सुरक्षित रखेगा हर खतरों से, मुसीबतों से, हर चुनौतियों से, हर विरोध से, हर प्रकार के दुष्ट आत्माओं के आक्रमण से, हर प्रकार के बहरी से वो हमें सुरक्षित रखेगा। क्योंकि सत्य को किसी ने आज तक पराजित नहीं किया, बल्कि सत्य ने हर किसी को पराजित किया। सत्य को किसी ने पराजित नहीं किया, बल्कि सत्य ने पराजित किया। इसलिए भाइयों बहनों, हम आज के दिन में उस संदेश को ग्रहण करें। सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। वह सत्य में रहें, सत्य में जिएं, सत्य बोलें और सच्चाई का जीवन जीते हुए उस प्रभु मसीह की आशीषों को प्राप्त करें। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर वचनों के लिए आपने हम सबों को बुलावा दिया है। उस सत्य को जानने के लिए, सत्य को स्वीकार करने के लिए, सत्य के अनुसार जीवन बिताने के लिए। प्यारे प्रभु जी, इस दुनिया में जब रहते वक्त अनेक बार हम असत्य में जाते हैं, असत्य के मार्ग पर चलते हैं, अंधकार में हम भटक जाते हैं। प्रभु हमें क्षमा करना, हमें फिर एक बार आपके सत्य को पहचानते हुए सत्य के अनुसार जीवन बिताने के लिए और पूर्ण रूप से आज़ाद रहने की कृपा, शक्ति, सामर्थ्य में प्रदान कर दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।